हाँ जी, क्या हाल है? Welcome back to A online solution. देखिए, आज हम लोग पढ़ेंगे CHEMISTRY का बहुत ही गजब वाला सवाल, और यहाँ पे मैं ज्यादा सवाल आपको बोरिंग नहीं करवाऊंगा, लेकिन यहाँ पे जो सवाल मैंने पांच SUBJECTIVE ऐसा इंपॉर्टेंट सवाल लिया हूँ जो कि आपको जानकारी होनी बहुत ही काफी जरूरी अगर आप बोर्ड एग्जाम देने के लिए जा रहे हो तो। ओके, तो CHEMISTRY में ये सवाल बहुत ही काफी इंपॉर्टेंट, हालांकि बहुत सारा क्वेश्चन मैंने आपके करवा दिया है और भी धीरे धीरे करवाता रहा हूँ। जो जो इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है धीरे धीरे वीडियो आपके लिए मैं लाता रहता हूँ और आप इसका फायदा उठाते रहिए और मस्ती से तैयारी करते रहिए। तो चलिए ध्यान से समझिए मेरी बातों को, जो मैं समझाऊंगा क्वेश्चन को, और आप जब समझिएगा ना तो ओ यार समझने के बाद तो हर कुछ अच्छा हो जाता है ना। तो चलिए शुरू करते हैं। ये देखो, ये सब फालतू वाला एप्लीकेशन यूज करता है तो नीचे कमेंट क्या होता है फॉलो कर लेना, हालांकि यूट्यूब तो बड़ी अच्छी चीज़ है जी। आगे बढ़ते, सबसे पहला सवाल है सह संयोजक बंधन क्या है, इसके दो उदाहरण बताइए। देखिए सह संयोजक बंधन समझते क्या होता है। सह संयोजक बंधन दो परमाणुओं के बीच इलेक्ट्रॉन के एक युग्म से साझेदारी के द्वारा बनने वाले आबंध सह संयोजी आबंध कहलाते हैं। आबंध या बंधन उसे बोलते हैं, ठीक है ना। तो दो परमाणुओं के बीच इलेक्ट्रॉन का होगा, एक दूसरे एक युग्म के इलेक्ट्रॉन है और एक युग्म में एक जोड़ा है, उससे क्या करेगा, साझेदारी करेगा। जैसे कि यहाँ पे अभी एग्जांपल बताएंगे, तो इलेक्ट्रॉन के एक युग्म में के साझेदारी के द्वारा बनने वाले आबंध को क्या बोलेंगे, सहसंयोजी बंधन बोलेंगे। अब देखिए साझेदारी के इलेक्ट्रॉन युग्म में से दो हाइड्रोजन परमाणु है, जैसे यहाँ पे देखिए H2 hydrogen दो परमाणु है। अब अपने निकटतम उत्कृष्ट गैस हीलियम जैसे इलेक्ट्रॉनिक विन्यास प्राप्त कर लेता है, इसे और क्या करता, करता है, सहसंयोजक बंधन बनाता है। अब देखिए, आप अगर मेरी वीडियो आपने देखी होगी कि सहसंयोजक बंधन बनाते कैसे, तो हाइड्रोजन जो है ना, हाइड्रोजन के आखिर में तो एक इलेक्ट्रॉन है, अब हाइड्रोजन दो बनना चाहेगा क्योंकि हर तत्व दो या आठ बनना चाहेगा, है कि नहीं। हाइड्रोजन सिर्फ है जो दो बनना चाहता है, बाकी हर तत्व आठ बनना चाहता है। तो हाइड्रोजन यहाँ पे दो परमाणु है। अब ये दो हाइड्रोजन यहाँ पे क्या करेगा, आपस में बॉन्ड बनाएगा, पार्टनरशिप वाला बॉन्ड बनाएगा, सह संयोजक बंधन करेगा, ठीक है ना। तो हाइड्रोजन का एक परमाणु ये वाला हाइड्रोजन का और ये वाला इधर का, ठीक है ना, हो गया। तो इधर को अगर मैं घेर दूं तो देखिए ये बन गया, और इधर से अगर घेर दूं तो क्या होगा, देखो अब दोनों हाइड्रोजन क्या हुआ, दोनों हाइड्रोजन जो है पार्टिसिपेट कर लिया। तो हाइड्रोजन के यहाँ बोला गया क्या, इलेक्ट्रॉन के एक युग में, है ना, एक युग में मतलब इलेक्ट्रॉन दो ठो इलेक्ट्रॉन, एक युग में मतलब क्या हुआ, एक जोड़ा। तो देख रहे हैं यहाँ पे दो इलेक्ट्रॉन है। अब ये क्या किया, आपस में सहसंयोजक बंधन बनाया। अब इससे जो बनेगा आबंध, जो बंधन बनेगा उसको बोलते हैं सहसंयोजी बंधन बोले या सहसंयोजक बंधन बोलते हैं। जैसे यहाँ पे हाइड्रोजन का एग्जाम्पल, आप एग्जाम्पल इतना बड़ा नहीं भी लिखिएगा ना तो चलेगा, इतना बड़ा एग्जाम्पल नहीं लिखिएगा। देखिए ये जो बना हुआ ना, इसी को इतना बड़ा करके लिख दिया कि साझेदारी के इलेक्ट्रॉन युग में से दो हाइड्रोजन परमाणु अपने निकटतम उत्कृष्ट गैस हीलियम से इलेक्ट्रॉन विन्यास प्राप्त कर लेता है और सहसंयोजक बंधन बनाता है। तो आप इसको लिख सकते हैं, नहीं भी लिख सकते चलेगा, दो नंबर का काफी। आप डेफिनेशन देखिए, दो एग्जाम्पल बता सकते हैं। जैसे ऑक्सीजन का एग्जाम्पल बताते हैं कि ऑक्सीजन का प्रत्येक परमाणु ऑक्सीजन के अन्य परमाणु के साथ दो इलेक्ट्रॉनों की साझेदारी करता है और क्या करता है, सहसंयोजी।
सहसंयोगी बंधन का निर्माण करता है। जैसे देखिए यहाँ पे, यहाँ पे मैं तो बता देता हूँ, ऑक्सीजन ओ है, ओ टू है, ये होता ना ऑक्सीजन, तो ऑक्सीजन के दो परमाणु। अब देखिए एक ऑक्सीजन यहाँ पे ले लिया, अरे भाई इतना बड़ा तो ऑक्सीजन तो फिर जान मार देगा ये, एक मिनट, एक ऑक्सीजन यहाँ पे लिया, एक ऑक्सीजन यहाँ पे लिया, ओके। अब हर ऑक्सीजन के आखिर में, ऑक्सीजन के आखिर में कितना इलेक्ट्रॉन है, दो छह, तो दो छह इलेक्ट्रॉन है। अब ऑक्सीजन चाहता है क्या हम दो इलेक्ट्रॉन और ग्रहण कर लें, तो आठ बन जाएगा। तब दो दो इलेक्ट्रॉन का पार्टनरशिप करेगा, तो पहले बाहर में कितना इलेक्ट्रॉन है वो पहले बैठाते हैं, एक दो तीन चार पाँच छः, इसका, इसको हम ऐसे लिखते हैं एक दो तीन चार पाँच छः, ठीक है। अब देखिए इसका दो इलेक्ट्रॉन ये ले लेगा, हाँ, इसका दो इलेक्ट्रॉन ये ले लेगा। अब देखिए क्या हुआ, हाइड्रोजन ये वाला जो ऑक्सीजन है ये देखो आठ हुआ कि नहीं, देख, ये देखो बॉन्ड देखो आठ हो गया ना। अब इधर वाला भी ऑक्सीजन का हो गया आठ बन गया, तो मैंने बिंदु को अलग अलग दर्शाया था कि ये वाला लगे कि इधर वाला, ये वाला इधर वाला लगे, तो यही हो गया ऑक्सीजन का क्या हो गया, ऑक्सीजन जो है दो परमाणु ऑक्सीजन का मिलकर के क्या किया, सहसंयोजी बंधन बना लिया। अब यहीं पे मैंने इंग्लिश में यहाँ पे एग्जाम्पल कर दिया, तो देख लेते हैं, कोवेलेंट बॉन्ड बना लिया। चलिए ये बहुत काफी इंपॉर्टेंट है, हालांकि बहुत लोगों को पल्ले नहीं पड़ता, लेकिन ध्यान समझिए पल्ले पड़ जाएगा। सजातीय श्रेणी क्या होता है, सजातीय श्रेणी इसको बोलते हैं इंग्लिश में होमोजीनियस कैटेगरी। चलिए समझते हैं, देखिए क्या होता है, बड़ा आसान है। देखिए कार्बनिक यौगिकों की वैसी श्रेणी, कार्बनिक यौगिक आपने पढ़ा, मीथेन, इथेन, प्रोपेन, ब्यूटेन, चाहे एथीन, प्रोपीन, ब्यूटीन या एथाइन, प्रोपाइन, ब्यूटाइन, आप, आपको मैंने पढ़ाया था वीडियो में। तो कार्बनिक यौगिकों की वैसी श्रेणी जिनमें समान क्रियाशील समूह वर्तमान है। समान क्रियाशील समूह मतलब हुआ कि जैसे मीथेन है तो एल्केन है तो एल्केन वाला, एल्केन, एल्केन है ना, तो एल्केन का ही सारा कुछ रहेगा, एथेन, मीथेन, ब्यूटेन, इस तरह से। जब तो अगर एल्कीन है, समान क्रियाशील के मतलब हुआ कि अगर एल्कीन समूह का है तो सब रहेगा एथीन, प्रोपीन, ब्यूटीन, ये मतलब हुआ, ठीक है ना। अगर एल्काइन है तो सब रहेगा एथाइन, ब्यूटाइन, प्रोपाइन। अगर एल्कोहल है तो सब रहेगा मेथेनॉल, एथेनॉल, प्रोपेनॉल। समझ में आई मेरी बात, जिसमें समान क्रियाशील समूह वर्तमान रहते हैं। समझ आ गई बात, समान क्रियाशील समूह क्या होता है, एल्कीन तो एल, एथीन, प्रोपाइन, प्रोपीन, ब्यूटीन, इस तरह से। तथा श्रेणी के किसी भी दो क्रमागत सदस्य को उठा लेते हैं। क्रमागत मतलब एक, एक, एक लाइन से उठाते हैं, मतलब पहला तो दूसरा। तो देखिएगा क्या ना कि सी एच टू का डिफरेंस आपको मिलेगा, सी एच टू का अंतर मिलेगा। अब इसी अंतर को बोलते हैं सजातीय श्रेणी। जैसे देखिए यहाँ पे methane, ethane, propane, butane, pentane है, ये सब क्या है आपस में सजातीय श्रेणी है। अब देखिए इसमें मैं एग्जांपल तो यहाँ बता दिया हूँ, यहाँ पे मीथेन के एग्जांपल समझो। देखो सी एच फोर क्या होता है, मीथेन होता है। एथेन देखो क्या होता है, सी टू एच सिक्स होता है, एथेन होता है। प्रोपेन देखो सी थ्री एच कितना होता है, तीन दो छः छः दो आठ होता है। फिर देखो ब्यूटेन देखो सी फोर चार दो आठ आठ दो दस होता है। अब देखिए इसको अगर आपस में घटाते हैं तो देखिए कितना का डिफरेंट आता है इसका डिफरेंट, जैसे कि आपने कैसे एपी निकाला, देखिए तो दो कार्बन में से एक कार्बन घटेगा तो एक कार्बन बचेगा, और हाइड्रोजन छह ठो में से चार घटेगा तो क्या बचेगा, सी एच फोर बचेगा। यहाँ पे देखो तीन कार्बन में से दो कार्बन घटा देंगे, अब इधर से इसको घटा रहे हैं तो एक कार्बन बचेगा, और दो हाइड्रोजन से छह हाइड्रोजन घटेगा तो छह दो हाइड्रोजन बचेगा, सी एच टू आया। यहाँ भी देखो चार कार्बन में से तीन कार्बन घटेगा तो क्या कार्बन, और दस में से घटेगा तो क्या होगा दो। तो देख रहे हैं आप, अभी हमने मेथी, मे, मेथेन इथेन प्रोपेन लिया तो एक लाइन से लिया ना, क्रमागत मतलब इसके बाद वाला ये, इसके बाद वाला ये, तो आपस में देखिए इन दो का डिफरेंट क्या रहा, सी एच टू आ रहा। तो इसी को बोलते हैं समजातीय श्रेणी, होमोजीनियस, होमोजीनियस कैटेगरी। अगर आप यहाँ पे ना एथीन प्रोपीन ब्यूटीन लीजिएगा तो उसका भी वही अंतर आएगा, या एथाइन प्रोपाइन ब्यूटाइन लीजिएगा तो उसका भी वही अंतर आएगा, या एल्कोहल में लीजिए एथेनॉल प्रोपेनॉल तो उसका भी वही आंसर आएगा, ठीक है ना। तो यहाँ पे बोला गया समान क्रियाशील, ये तुम्हारा इंपोर्टेंट है। तो क्या बोलेंगे डेफिनेशन, कार्बनिक यौगिकों की वैसी श्रेणी, ये क्या है, एक, एक देखो ये क्या बना, एक श्रेणी नहीं बना, एक सीरीज बन रहा है ना, एक चैन बन रहा, श्रेणी मतलब चैन, एक चैन देखो बन रहा, C H two C H two जुड़ते जा रहा, तो उसको बोलते हैं वैसी श्रेणी। जैसे आपने पढ़ा समांतर श्रेणी, वहां भी श्रेणी है जिनमें समान क्रियाशील समूह वर्तमान रहता है। अब समान क्रियाशील समूह समझ गए। और क्या होता है, किसी भी समूह किसी भी श्रेणी में किस श्रेणी के किसी भी दो क्रमागत सदस्य उठा लेते हैं तो उसको देखते हैं क्या सी एच टू का डिफरेंट मिलता है, अंतर मिलता है, इसी को बोलते हैं समझाते श्रेणी। तो ये कुछ भा, भारी से कुछ तो है ही नहीं यार, आराम से बोल सकते हैं कार्बनिक यौगिक की वैसी श्रेणी जिसमें समान क्रियाशील समूह वर्तमान रहते हैं। ये तो तुम्हारा इंपॉर्टेंट लाइन हो गया। और उसके बाद बता देंगे कि दो किसी दो से क्रमागत श्रेणी को उठाते हैं, चाहे दोनों को उठाओ चाहे ये दोनों को उठाओ, है ना, तो उसका देखिएगा सी एच टू का डिफरेंट आएगा, इसी को बोलते हैं। अब यहाँ पे एग्जांपल देंगे, मीथेन इथेन प्रोपेन कर देंगे, या एथीन प्रोपीन ब्यूटीन कर देंगे, या एथाइन प्रोपाइन ब्यूटाइन कर देंगे। तो I think यार अब तो बहुत अच्छे तरीके से आप समझ में आ गया होगा। ओके चलिए अब यहाँ पे दो है कारण देखिए सोडियम को किरोसिन तेल में, तेल में क्यों डुबा कर रखते हैं, सोडियम को कहाँ रखते हैं, किरोसिन तेल में, क्योंकि सोडियम बहुत ज्यादा रिएक्टिव तत्व है, अगर उस किरोसिन से बाहर निकालेंगे तो आग लग जाएगा। तो ये तो हमारा हो गया ठेठ भाषा, लेकिन हम लिखेंगे अच्छे से कैसे। सोडियम धातु की अभिक्रियाशीलता जल के साथ अत्यंत होती है। देखिए ये बहुत इंपॉर्टेंट लाइन है कि सोडियम जो धातु होती है ना वो पानी के साथ बहुत ही ज्यादा खतरनाक वाला रिएक्शन करता है, बहुत ही ज्यादा, है ना, आग लग जाता, मतलब पानी के साथ रिएक्शन करेगा भाई। इसलिए हमको क्या बोला, सोडियम को किरोसिन तेल में डुबा कर रखते हैं, क्यों रखा जाता है? अगर इस सवाल, अगर ऐसे सवाल पूछेगा ना कि सोडियम को किरोसिन तेल में डुबा कर रखते हैं जल में क्यों नहीं, तो देखो इसको आप ऐसे भी लिख सकते हैं, जल और सोडियम के बीच होने वाले अभिक्रिया में हाइड्रोजन गैस निकलती है। अगर जल में डुबा कर रख देंगे तो हाइड्रोजन गैस निकलेगा और यह अभिक्रियाशील क्या करे, अभिक्रिया ऊष्माक्षेपी कराएगा। अब दूसरा, अब देखो अगर सोडियम को मैंने पानी में डुबाया तो पानी में बहुत ज्यादा रिएक्शन करता है, बहुत हैवी, तो आग लग जाएगी, है ना, हाइड्रोजन गैस निकलेगा बहुत हैवी से, धुआं निकलेगा, बहुत खतरनाक वाला धुआं निकलेगा।
उसमें छिपी होता है। अब दूसरा कारण, अगर अभिक्रिया से निकली निकलने वाली गैस वायुमंडल की जलवाष्प से मिलकर आग उत्पन्न करती है। अब वही रिएक्शन अगर होता है ना, तो जो गैस निकलता है वो वायुमंडल में ऑक्सीजन जो है उससे मिलेगा तो आग लग जाएगा भाई, समझा रहा, आग लग जाएगा। तो यही कारण है कि सोडियम धातु को केरोसिन तेल में डुबा कर रखते हैं ताकि इसकी अभिक्रिया वायुमंडलीय जलवाष्प से नहीं हो। मतलब देखो क्यों रखते हैं, अगर हम पानी जल में नहीं, केरोसिन तेल में नहीं रखेंगे तो रिएक्शन करने के ज्यादा डर है भाई साहब। अगर हम बाहर में रख देंगे सोडियम को, कोई पानी एक का एक बूंद भी गिर गया ना तो उतना दूर का खतरा खतरा बढ़ जाएगा। और भाई साहब अगर आप एक बाल्टी पानी गिरा दोगे तो, तो मत पूछो। आप यूट्यूब पे सर्च करो कि सोडियम को पानी में डुबाने पे क्या होता है, देखिए आपको बहुत अच्छे तरीके से पता चल जाएगा क्या होता है। ओके, तो ये था मेरा इंग्लिश वाला। अब देखो खनिज और अयस्क में क्या डिफरेंट है जानिए। खनिज कहते हैं किसको, प्रकृति में पाए जाने वाले धातुओं के यौगिक खनिज, जो प्रकृति में पाए जाने वाले धातुओं के यौगिक है उसको क्या बोलते हैं, खनिज कहते हैं। समझ में आया? प्रकृति मतलब नेचर में पाए जाने वाले जो धातु है उसके यौगिक को क्या बोलते हैं, खनिज कहते हैं। अब अयस्क क्या बोलते हैं, जिन खनिजों से धातुएं सुलभी, क्या यार सुलभ, सुलभ होगा, सुलाभी के यौगिक, सुलभ यार धातुएं के यौगिक खनिज कहते हैं। जिन खनिजों से धातुएं सुलभ से यौगिक बनाते हैं, यहाँ पे ऐसे लिख लेना ढंग से, अच्छा अच्छा यहाँ पे ये, ये लाइन बदल गया, लाइन जो है मिस्टेक हो गया। जिन खनिजों से धातुएं सुलभ ढंग से, यहाँ पे लिखिए सुलभ मतलब आसान ढंग से प्राप्त किए जाते हैं, जिन खनिजों से धातुएं सुलभ ढंग से प्राप्त किए जाते हैं ऐसे यौगिक को क्या बोलते हैं, खनिज कहते हैं। तो यहाँ पे सुधार के आप लिख लीजिएगा, ठीक है ना, हम पीडीएफ देंगे तो सुधार देंगे। तो आप बोले जिन खनिजों से धातुएं आसानी तरीके से प्राप्त किए जाते हैं उसको क्या बोलते हैं, खनिज कहते हैं। और अयस्क क्या बोलते हैं, कुछ, अब फिर देखो खनिज का दूसरा, कुछ खनिजों में धातुओं की प्रतिशत मात्रा अल्प होती है, मतलब बहुत कम रहता है, और अयस्कों से धातुओं की प्रतिशत मात्रा पर्याप्त होती है। अयस्क से क्या होता है, अयस्क से तो धातु निकालते हैं ना, लेकिन देखो खनिज से अयस्क नहीं, खनिज, खनिजों में धातुओं की मात्रा कम होती है, लेकिन अयस्क में धातुओं की मात्रा बहुत ज्यादा होती है। ओके, अब देखो खनिज क्या है, खनिज जो है डायरेक्ट पृथ्वी के अंदर पाया जाने वाला धातु है, वो खनिज हो गया। अब अयस्क डायरेक्ट धातु नहीं निकलता है, अब धातु से खनिज जो पाया गया ना वो, अब उस खनिज से हम आसानी पूर्वक धातु प्राप्त कर सकते हैं, तब उसको बोलेंगे अयस्क। अब वही खनिज की बात करें तो खनिज में धातु की प्रतिशत बहुत कम रहती है, लेकिन जब अयस्क जब अगर कोई रहेगा तो धातु की मात्रा बहुत ज्यादा रहता है। ओके, तो ये नोट करिएगा। और आखिरी सवाल देखते हैं, सूचक किसे कहते हैं जी, किसी एक संश्लेषित सूचक का नाम बताइए। देखिए वैसे पदार्थ जिनकी सहायता से किसी अम्ल, क्षार मतलब भस्म और उदासीन विलयन के बारे में पता चलता है, ठीक है। देखिए सिंपल की बात है कि नहीं, वैसा पदार्थ जिसकी सहायता से, जिसकी मदद से किसी अम्ल या भस्म या उदासीन विलयन के बारे में पता चलता है उसको बोलते हैं सूचक। यानी कि विलयन डाला हुआ है डिब्बा में, पानी में, बाल्टी में, अम्ल है कि क्षार है कि उदासीन, कैसे पता करेंगे? तो एक सूचक है, एक इंडिकेटर है, चाहे लिटमस हो, चाहे ऑरेंज, मिथाइल ऑरेंज हो, चाहे फिनोल्फथेलिन हो, ठीक है ना, चाहे हल्दी हो, तो उससे हम पता करते हैं कि अम्ल है कि भस्म है। अब देखिए, अब यहाँ बताया गया क्या, अगर कोई विलयन अम्ल है, देखो अगर कोई विलयन अम्ल है और उसमें अगर नीला लिटमस डालेंगे तो क्या हो जाएगा, लाल हो जाता है। आपने पढ़ा कि नहीं? अगर एक बाल्टी है उसमें विलयन अम्ल वाला डाला हुआ है और अगर क्षार वाला उसमें नीला कलर वाला लिटमस डाल, डालेंगे ना तो लाल हो जाएगा, तो लाल हो गया तो पता चल जाएगा अरे भाई साहब ये तो अम्ल है, है ना। उसी प्रकार अगर भस्मीय विलयन है उसमें अगर लाल वाला लाल वाला डालेंगे लिटमस पत्र तो नीला हो जाएगा, ठीक है ना। अगर बाल्टी में भस्म है यानी कि क्षार है और लाल वाला डालेंगे लिटमस पत्र तो नीला हो जाएगा। और अगर उदासीन विलयन है, न्यूट्रल है, तो कुछ हो नहीं करेगा, लाल डालेगा तो लाल ही रहेगा, हरा डाले तो हरा ही रहेगा। तो अगर लाल हरा में कुछ भी परिवर्तन नहीं होता समझ लीजिए कि वो उदासीन है। अगर लाल वाला हरा होता है, है ना, सॉरी हरा नहीं, लाल वाला अगर नीला होता है तो समझना क्षार है, और नीला वाला लाल होता है तो अम्ल होता है। जैसे संश्लेषित सूचक नाम है यहाँ पे मिथाइल ऑरेंज और फिनोल्फथलीन, तो एक ही बोला गया तो मैं यहाँ पे दो दे दिया हूँ, याद कीजिएगा मिथाइल ऑरेंज और फिनोल्फथलीन, ये दो ही जो है संश्लेषित सूचक है। यहाँ पे मैंने इंग्लिश में अंडरस्टैंड करा दिया। तो भाई साहब अब आपको तो बहुत अच्छे तरीके से याद हो गया होगा और समझ में अभी आ गया होगा, मेरे ख्याल से याद तो दूर की बात समझ में आ गया। तो इसको पहले कॉपी में छाप लो आप लोग, है ना, और मुझे कमेंट करके आप लोग प्लीज जरूर बताना यार कि आपको समझ में आया कि नहीं आया, ताकि मेरे को लगे कि मैं जो आपको बता रहा हूँ इतना दूर से, पता नहीं कहाँ कहाँ से आप लोग देख रहे हो, तो आप लोग को क्या मेरी वीडियो पसंद आ रही और मेरी बातों को आप सुन के कुछ एब्जॉर्ब कर रहे हो या मैं जो समझाने की कोशिश कर रहा हूँ तो क्या आप समझ रहे हो? प्लीज कमेंट करना और अपने दोस्तों को शेयर करना, वीडियो को लाइक करना। ओके, टाटा बाय बाय। और किसकी वीडियो चाहिए नीचे कमेंट से भर दीजिए, मैं आपके लिए हर कमेंट के अकॉर्डिंग वीडियो लाता रहूंगा। Okay bye.